दैनिक दलुक से मैं सुरेश मिश्रा, आज स्थापक साहब हैं हमारे जबलपुर रीजन के पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी के मुख्य अभियंता श्री आर के स्थापक साहब से हम चर्चा करने के लिए यहाँ पर आए हैं। स्थापक साहब, यहाँ पे अब दिसंबर समाप्त हो गया है और नया वर्ष शुरू हो गया है, तो साल भर में कितना राजस्व जबलपुर रीजन से है?
देखिए, अभी जैसे कि दिसंबर बीस समाप्त हुआ है तो अभी तक हमारा जो है 2021 करोड़ रेवेन्यू अभी तक हम लोगों ने जो है कलेक्ट किया है एस टी और एल टी दोनों मिला के। और गत वर्ष जो है इसी अवधि में, मतलब अप्रैल से दिसंबर तक वो रेवेन्यू जो है 1990 करोड़ करीब था। 12 परसेंट की ग्रोथ इस महीने हमने रेवेन्यू में जो है इस साल अर्जित की हुई है। और हम लोग लगातार प्रयास कर रहे हैं कि ये ग्रोथ जो है बनी रहे और ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू कंपनी का कलेक्ट हो।
मतलब कोरोना काल में ऐसा इफेक्ट कुछ?
कोरोना काल में मार्च, अप्रैल, मई तीन महीने में जो है इफेक्ट पड़ा था, जो पैसा लोग नहीं दे पाए थे, लेकिन बाद में जो है जुलाई, अगस्त, सितंबर से इम्प्रूवमेंट आया है और अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में काफ़ी अच्छा इम्प्रूवमेंट दिखा है इसमें।
तो अभी जैसे रबी सीजन में ग्रामीण क्षेत्रों से भी राजस्व की क्या पोजीशन है?
अभी देखिए, ग्रामीण क्षेत्रों में जैसे धान की फसल की कटाई हुई तो हमने अपने जितने भी जेई थे और जितना भी लाइन स्टाफ था उनको सबको सचेत किया था कि धान का पैसा किसानों को जैसे ही मिलता है तो वो पंप के कनेक्शनों को परसू करना शुरू कर दें। और अभी जो है धान का पैसा काफ़ी मात्रा में आया, तो इससे ग्रामीण क्षेत्रों में भी पैसे की आवक जो है अच्छी रही है और बकाया राशि लोगों ने जमा की है।
तो बिजली आपूर्ति जो है ग्रामीण क्षेत्रों से लेकर शहरी क्षेत्रों में उसकी क्या पोजीशन है?
देखिए, अभी हमने जो पिछले महीने जो डाटा निकाला था, पूरा साल भर का नवंबर तक का डाटा निकाला था, उसमें ग्रामीण क्षेत्र में जो हम कृषि के लिए जो है दस घंटे दे रहे हैं, तो उसमें लगभग लगभग जो है दस घंटे में पाँच सात मिनट का ही अंतर था कि दस घंटे में कहीं दस मिनट कहीं पंद्रह मिनट कम था, तो किसी कारणवश जो है कम रहा है। और तेईस ते पौने चौबीस घंटे करीब जो है चौबीस घंटे हमारा ग्रामीण क्षेत्र में हम लोग दे रहे हैं। कहीं जो है तेईस दशमलव चालीस, कहीं तेईस दशमलव पचास, कहीं तेईस दशमलव पचपन मिनट का जो हमारा एवरेज आया, घंटे का एवरेज आया है।
तो ग्रामीण क्षेत्रों में ट्रांसफार्मरों की भी कई शिकायतें आती हैं, तो उसकी क्या पोजीशन ट्रांसफार्मरों के लिए?
देखिए, इस बार पानी कम गिरा है, आप भी जानते हैं कि हम भी जानते हैं पानी कम गिरा था, तो हमारा जो सीज़न है वो पहले से शुरू हो गया था। तो जहाँ जहाँ जले ट्रांसफार्मर थे ऑलमोस्ट वो सभी ट्रांसफार्मर हम लोगों ने बदल दिए हैं। और आज की तारीख में पिछला कोई भी ट्रांसफार्मर हमारे पास ऐसा नहीं है जो बदलने हेतु शेष है। सिर्फ दस बारह ट्रांसफार्मर ऐसे हैं जो अभी तीन दिन के अंदर के हैं, जिनको हम तीन दिन के अंदर ही बदल देते हैं। आजकल जो है ट्रांसफार्मर की उपलब्धता पर्याप्त है और ऐसी कोई ट्रांसफार्मर संबंधी कोई दिक्कत है नहीं कि फेल कहीं हो।
तो अभी जो प्रमुख सचिव ने समाधान योजना को लेकर बोला था कि इनके शिविर लगाए जाएं और जब तक फिर पंचायत चुनाव की घोषणा हो गई, तो अब क्या उसकी पोजीशन क्या है?
देखिए, उसमें एक डेट दी थी, सोलह तारीख डेट दी थी, कट ऑफ डेट थी पंद्रह तारीख, उसके आवेदन लेना थे। काफ़ी लोगों ने उसमें आवेदन दिए हैं और एप्लीकेंट जो थे उनको जो है उस योजना का लाभ जो है देना सुनिश्चित किया गया है और योजना भी लागू है, इस महीने से उनको लाभ मिलना भी उस योजना का शुरू हो जाएगा।
वो मतलब अभी कहा जाता है कि आप जैसे ही महीना शुरू होता है आपके दौरे शुरू हो जाते हैं पूरे संभाग में, इस बात की बड़ी चर्चा रहती है, तो क्या फिर शुरू हो रहे हैं?
हाँ, मेरा द्वारा जैसे आज मैंने जबलपुर वंडम की बैठक रखी है, कल कटनी में रखी, उसके बाद परसों जो है सिवनी, उसके बाद बालाघाट, मंडला, डिंडोरी, छिंदवाड़ा, ये पूरा हमारा दस तारीख तक का शेड्यूल रहता है। और दस तारीख तक मैक्सिमम जिले हम कोशिश करते हैं मैक्सिमम जिले कवर हो जाएं, क्योंकि माह जैसे ही शुरू होता है वैसे ही मीटिंग लेने से फ़ायदा ये होता है कि एकदम डायरेक्ट निचले स्टाफ के टच में आ जाते हैं और जो भी निर्देश उनको देना है वो शुरू में दे देते हैं, ताकि महीने में पूरे महीने वो काम करते रहें और हम जो निर्देश देते हैं उनका पालन करते रहें।
मतलब उसका डर बना रहता
नहीं, डर नहीं बना रहता, उनको जो है सपोर्ट देते हैं, उनको जाके मदद करते हैं। उनकी अगर कोई समस्या है, कोई तो समस्या हम फर्स्ट वीक में ही सुन लें तो ज़्यादा अच्छा है, उसका निराकरण कर दें। समस्या जितने जल्दी निराकृत होगी उतना अच्छा लोग काम करेंगे।
नहीं, अभी जैसे कि शहर में पुराने वाले एमडी साहब ने सौ कर्मचारी दिए थे, फिर वो तीन महीने के लिए दिए, फिर वो मेंटेनेंस में और इसमें समस्या आ गई, तो ऐसा कोई फिर से आप प्लान नए एमडी साहब के सामने रखेंगे, क्या करेंगे?
देखिए, वो जो तीन महीने के लिए दिए थे वो जु, जुलाई अगस्त के लिए दिए थे, बरसात सीजन के लिए दिए थे, क्योंकि हम देखते हैं जैसे ही बारिश शुरू होती है तो एफ ओ सी बढ़ जाती है और लाइनें ज़्यादातर ब्रेकडाउन में आती है। तो तीन महीने के लिए जो वर्षा काल रहता है उसमें एफ ओ सी अटेंड करने के लिए लाइनों के सुधार कार्य के लिए वो दिए थे। और अभी अभी हमको अगर महसूस होगा अधीक्षक यंत्री शहर से चर्चा करेंगे और उनको आवश्यकता होगी तो बाकायदा नए वाले एमडी साहब से चर्चा करके उनका अतिरिक्त मैन पावर बिल्कुल दिलाया जाएगा।
तो अभी बिजली चोरी को लेकर भी कुछ मतलब सूचनाएं वगैरह प्राप्त होती होंगी, उनकी क्या पोजीशन है बिजली
देखिए, बिजली चोरी के लिए जो भी सूचना प्राप्त होती है तो लोकल अधिकारी को बता दिया जाता है और हमारे कनिष्ठ यंत्री, सहायक यंत्री बाकायदा जाके स्पॉट पर चेक करके पंचनामा बना के उनकी निर्धारित समयावधि में बिलिंग भी करते हैं। और एक सतर्कता शंका एक अलग से है जो डायरेक्ट जो है इन्फोर्समेंट है, वो भी अपने हिसाब से चेकिंग करते रहते हैं, उनको जहाँ जैसी जानकारी आती है वो भी चेक करते हैं।
तो अपना मतलब आपके द्वारा भी कई बार है ना, जब पहले संजय दुबे साहब अभी आए थे तब आप लोग ईस्ट डिवीज़न गए हुए थे, तो वहाँ पर भी आप लोगों ने उनको प्रमुख सचिव को सीधे तौर पे दिखाया था कि कैसे क्या, तो उसके लिए आगे कोई प्लान?
देखिए, पूर्व संभाग में जो हमारी जो विद्युत एटीएनसी हानि है, तकनीकी हानि और समग्र तकनीकी हानि जो कमर्शियल हानि मिला के एक आती है, वो पूर्व संभाग में सबसे ज़्यादा थी। तो आदरणीय हमारे पीएस महोदय ने भी उसको रिव्यू किया था, तो वहाँ दौरा भी किया था, तो हमने उनको जाके फिजिकली भी दिखाया था पर प्रमुख सचिव महोदय को इस प्रकार से चोरी होती है। साहब ने काफ़ी समय दिया था और काफ़ी मार्गदर्शन भी दिया था। तो वो पूर्व संभाग में हमने कुछ करीब जो है अठारह डी टी आर से चिन्हित भी किए थे, जिन पर लास्ट जो है पचास प्रतिशत से ज़्यादा था और एक एक अधिकारी को उस डी टी आर की जवाबदारी दी गई। तो उसमें मैंने भी डी टी आर लिया था, दीक्षांतरी शहर ने भी लिया था। उन डी टी आरों में हमने लोगों ने लगातार अभियान चलाया, वहाँ चोरी के भी प्रकरण बनाए, सर्विस लाइन बदली, बंद खराब मीटर बदले, वो पूरे अठारह डी टी आर पे हमने जो है लगातार कार्रवाई की और काफ़ी कुछ केस बने हैं वहाँ पे। और आज की स्थिति में जो है उसमें पच्चीस से तीस परसेंट जो है प्रत्येक डी टी आर में समग्र तकनीकी हानि में कमी भी आई है।
वहाँ कुछ हमने छः फीडर भी चिन्हित किए थे, चांदनी चौक, पसियाना, बहोरा बाग, हनुमान ताल, फूटा ताल, और इन फीडरों को चिन्हित करके हम लोग लगातार इन फीडरों पे हफ्ते में कम से कम तीन दिन जो है कनेक्शन चेकिंग की कार्रवाई, बकाया बिजली वसूली की कार्रवाई लगातार करते चले आ रहे हैं।
क्योंकि वहाँ एक वो क्षेत्र पूरा संवेदनशील है, जो प्रशासन उस संवेदनशील को नहीं कर पाता है, वहाँ एक निश्चित रूप से आपके लिए चुनौती भी होता होगा कि उस क्षेत्र में आपके इंजीनियर जाएँ, कहीं लड़ाई झगड़ा मारपीट वाली भी स्थिति होती है।
देखिए, इसलिए हम नीचे तबके को वहाँ अकेला नहीं भेजते हैं। जब भी हम जैसे हफ्ते में तीन दिन जो भी प्रोग्राम बनाते हैं, तो एक दिन जैसे हम चांदनी चौक फीडर पे बनाएंगे तो उसके ती, तीन दो तीन दिन बाद जो है बहोरा बाग पे बनाएंगे। ऐसा चेंज कर करके प्रोग्राम बनाते हैं और कोशिश करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में हमारा नीचे का तबका, लाइन स्टाफ और अधिकारी वहाँ मौजूद रहें। जैसे चार पाँच जेई, दो तीन एई, एक आध डी ऐसा मिलके जाता है, ताकि जो है हम लोग इकट्ठे रहें और ज़्यादातर कोशिश करते हैं किसी प्रकार की विवाद की स्थिति निर्मित ना हो।
अच्छा, तो ऐसे में तो पुलिस थाने में कई शिकायतें, ऐसे कोई मामले आए हैं क्या?
नहीं, अभी पिछले हफ्ते जो है मारपीट हुई थी हमारी जो है, उसकी बाकायदा हम लोगों ने जे ए के साथ जो है झगड़ा किया था।
कहाँ का है?
ये पूर्व संभाग का ही है, पूर्व संभाग में हनुमान ताल एरिया का है। वहाँ बाकायदा एफ आई आर भी दर्ज की और पुलिस ने सहयोग भी किया और तुरंत जो है झगड़ा करने वाले को अरेस्ट भी कर लिया था।
तो उससे मतलब लोगों, कर्मचारियों ने
कर्मचारियों में उसमें थोड़ा उत्साह आया कि तुरंत कार्रवाई हुई और थोड़ा उनका मनोबल में वृद्धि हुई।
तो आगे आगे आपकी क्या प्लानिंग है नए साल में?
नए साल में प्लानिंग है जो चोरी वाले जो क्षेत्र हैं उनको चिन्हित जो हमने किए हैं और आगे जो हमको और चिन्हित होते हैं उन पर लगातार जो है सघन कार्रवाई की जाएगी। किसी भी हालत में जो है बिजली चोरी नहीं करने जाएगी और हमारा कोशिश रहेगा कि बिजली चोरी करने का किसी को मौका भी ना मिले और जो बिजली चोरी कर रहा है उनको बिल्कुल विधि अनुकूल जो है दंड भी मिले। दूसरा, जो बकाया राशि जो कंज्यूमर जमा नहीं कर रहे हैं, कोशिश होगी कि उनको बकाया राशि जमा करने के लिए अभी हमारी जैसे योजना चल रही है उसमें सम्मिलित करके और उसको बकाया राशि जमा करने के लिए मोटिवेट करेंगे। और हमारी सबसे बड़ी प्राथमिकता होगी उपभोक्ताओं की शिकायतों का समय पर निराकरण हो, उनको सुचारू रूप से विद्युत मिले।
तो समाधान योजना में जो है ना, मतलब कोई चिन्हित किए होंगे समाधान की उपभोक्ता खुद से आ रहे हैं या वो जमा नहीं करना चाहते हैं या बड़ा उनको ऊपर प्रेशर बनाना पड़ता है तब जाके जमा
देखिए, समाधान योजना में भी जैसा हमको आशा थी वैसे परिणाम तो निश्चित रूप से नहीं मिले हैं। उपभोक्ता अपने से तो मोटिवेट नहीं हो रहे हैं। हम जब उनको पत्र भेजते हैं, नोटिस भेजते हैं कि आप समाधान योजना में शामिल हो जाइए, आपको इतना पैसा, आपकी बकाया राशि, इतना आपको सरचार्ज में छूट मिलेगी, इतना आपको मूल राशि में छूट मिलेगी। पत्र भेजने के बाद भी ज़्यादातर उपभोक्ता जो है उसमें इंटरेस्ट नहीं लेते हैं। फिर हम व्यक्ति रूप से, व्यक्तिगत रूप से मीटर रीडर, लाइनमैन या जेई को या स्पीकर लगा के अनाउंसमेंट कराते हैं, तब उपभोक्ता उसमें मोटिवेट हो रहे हैं।
क्योंकि वो विद्युत उपभोक्ता का कहना यह है कि जो एक किलो वाट तक के जिनको लाभ मिलना है, उनका यह कहना रहता है साहब पहले तो शासन ने हमको लिखा, बोल दिया कि है ना उसको रोक दिया गया, फिर बिल जोड़ के भेज दिया गया। ये प्रमुख रूप से समस्या है, या शासन की गलती है या उपभोक्ताओं की गलती है, किसकी गलती है हमारी?
नहीं, देखिए, इसमें गलती किसी की नहीं है। बेसिकली ये हुआ था कि जब कोरोना काल के बिल जो राशि थी अगस्त 2020 की स्थिति में, उसको जो है स्थगित कर दिया गया था। स्थगित कर दिया गया था मतलब माफ़ नहीं किया गया था, क्योंकि कोरोना में लोगों के काम धंधे बंद थे, लोगों के पास पैसा नहीं था, तो उस माह की स्थिति में जो भी उनकी बकाया राशि थी उसको टेम्परेरी रूप से बिल से हटा दिया गया था। और बाद में जो है अभी निर्णय लिया गया कि जो राशि हमने हटाई थी अब हम उसमें आपको छूट दे रहे हैं, उस पर जो सरचार्ज है उसको भी माफ़ कर रहे हैं। हंड्रेड परसेंट जो अगर आप जमा करते हो तो हंड्रेड परसेंट माफ़ कर रहे हैं। और नियम अनुसार समाधान योजना लॉन्च इसलिए की है कि उपभोक्ता की जो राशि हमने फ्रीज की हुई थी उसको जो है वो किसी भी तरीके से मोटिवेट होकर जमा कर दे।
जी सर, धन्यवाद आपको। और मैं आपको बधाई भी दूँगा कि आपने है ना एक वर्ष में 2000 करोड़ से ऊपर का राजस्व अर्जित किया है और अपने कर्मचारी अधिकारियों के लिए नए वर्ष में क्या संदेश देना चाहेंगे?
ये सब हमारे कर्मचारी अधिकारियों का सहयोग का ही कारण है कि हमने 2000 करोड़ से ज़्यादा राशि इस सब अभी इस साल अभी तक अर्जित की है। और सब आप लोगों का, मीडिया का, आप लोगों का, पब्लिक का सहयोग है और ये सहयोग निरंतर मिलता रहेगा। हम लोग लगातार टारगेट अचीव करते रहेंगे।